ताजमहल, भारत। भारत की सबसे अनमोल धरोहर ताजमहल भी दुनिया के सात अजूबों में से एक है। अपनी खूबसूरत कलाकारी, आकृति की वजह से इसे अजूबा बोला गया था। ताजमहल का निर्माण 1632 में शाहजहां द्वारा करवाया गया था। यह एक प्यार की निशानी है, जिसे शाहजहां ने अपनी पत्नी मुमताज की याद बनवाया था। सफेद संगमरमर का बना ये मकबरा पूरी तरह से सफेद है, जिसके चारों ओर बगीचा है एवं सामने पानी की बारी है। ताजमहल भारत के आगरा शहर में स्थित है। इस जैसे सुंदर कलाकृति दुनिया में और कहीं देखने को नहीं मिलेगी। मुगल शासक शाहजहां ने जब इसे बनवाया था। जानते हैं seven wonders of the world in Hindi में ताजमहल के बारे में और अच्छे से। इसकी ऊंचाई 219 फीट है। 15 साल का समय लगा था और इसे बनाने के बाद राजा ने निर्माण से जुड़े सभी मजदूरों के हाथ कटवा दिए थे ताकि वे ऐसा कुछ दूसरा न बना सके। भारत में मुगलों लंबे समय तक शासन किया था। इस दौरान उन्होंने बहुत सी शिल्पकारी कलाकृति बनवाई थी, जो आज तक भारत में मौजूद है। ताजमहल की सुंदरता को देखने के लिए देश दुनिया से लोग दूर दूर से आते हैं। Chichen Itza, Mexico. Chichen Itza Mexico में बसा बहुत पुराना मायन मंदिर है। इसका निर्माण 600 एडी में हुआ था। चिचेन इत्जा माया का सबसे बड़ा शहर है। यहाँ की जनसंख्या भी अधिक है। मेक्सिको में चिचेन इत्जा में सबसे पुराना पुरातात्विक स्थलों में से एक है, जहाँ हर साल 1.4 मिलियन पर्यटक घूमने आते हैं। चिचेन मेक्सिको में युकातन राज्य में स्थित है। निम्नलिखित अधिक जानकारी seven wonders of the world in Hindi इस प्रकार है। चिचेन इत्जा का माया मंदिर 5 किलोमीटर में फैला हुआ है। इसकी ऊंचाई उन्यासी फीट है, जो पत्थरों से पिरामिड की आकृति का बना है। इस मंदिर में ऊपर जाने के लिए चारों दिशाओं से सीढ़ियां बनी हैं। टोटल 365 सीढ़ियां हैं। हर दिशा से इक्यानवे सीढ़ियां हैं। ऐसा कहा जाता है कि हर एक सीढ़ी एक दिन का प्रतीक है। ऊपर तीन सौ पैंसठ दिन के लिए एक बड़ा चबूतरा बना हुआ है। Christ the Redeemer, Rio de Janeiro. ये ब्राजील के रियो डी जनेरियो में स्थित है। यीशु मसीह की 38 मीटर, लगभग 130 फीट ऊंची और 28 मीटर चौड़ी यह प्रतिमा दुनिया के अजूबों में से एक है। इससे ऊंची कोई भी प्रतिमा आज तक नहीं बनी है। Seven wonders of the world in Hindi में इसे और अच्छे से जानते हैं। इस मूर्ति का निर्माण 1922 में शुरू हुआ था, जो 12 अक्टूबर 1931 को इस जगह पर स्थापित किया गया था।
यह मूर्ति क्रांकीट और पत्थर की बनी है, जिसे ब्राजील से सिल्वा कोस्टा ने डिजाइन किया था, एवं फ्रेंच के महान मूर्तिकार लेंदोस्की से इसे बना के तैयार किया था। इसका वजन 635 टन के लगभग है। ये रियो शहर के 700 मीटर ऊंची कोरकोवाडो की पहाड़ी पर स्थित है। दुनिया भर में ईसाई धर्म का ये बहुत बड़ा प्रतीक है। चीन की दीवार, चीन। चीन की इस विशाल दीवार के बारे में कौन नहीं जानता। ये दीवार कई हिस्सों में वहां के शासकों द्वारा अपने राज्य की रक्षा के लिए बनाई गई थी, जिसे धीरे धीरे जोड़ दिया गया। इसका निर्माण सातवीं शताब्दी से सोलहवीं शताब्दी तक हुआ था। यह महान कलाकृति इतनी मजबूत और विशाल है कि इसे ग्रेट वॉल ऑफ चाइना कहा गया। इस चीन की दीवार की विशालता को वैज्ञानिक ने अंतरिक्ष से भी देखा है। इस मानव निर्मित कलाकृति वहां से भी दिखाई पड़ती है। जानते हैं seven wonders of the world in Hindi में इसके बारे में अच्छे से। इसका निर्माण मिट्टी, पत्थर, ईंट, लकड़ी और दूसरे मटेरियल को मिलाकर हुआ है। चीन की दीवार लगभग 6400 किलोमीटर तक फैली है और यह 35 फीट ऊंची है। ये दीवार किले के समान बनी है। इसकी चौड़ाई इतनी है कि इसमें 10-15 लोग आराम से चल सकते हैं। Petra, Jordan. South Jordan के पेट्रा की कलाकृति सात अजूबों में शामिल है। इस शहर में चट्टानों को काटकर वास्तुकला का निर्माण हुआ है, साथ ही यहाँ पानी की नालीनुमा प्रणाली है। यही वजह है ये शहर बहुत फेमस है। इस शहर को रोज सिटी भी कहा जाता है, क्योंकि यहाँ को पत्थर काटकर कलाकृति बनी है, वो सब लाल रंग की है। Seven wonders of the world in Hindi में इसे और बढ़िया से जानते हैं। इसका निर्माण तीन एक दो बीसी के लगभग हुआ था। ये जॉर्डन का मुख्य आकर्षण है, जहां हर साल बहुत से पर्यटक जाते हैं। यहाँ ऊंचे ऊंचे मंदिर हैं, जो आकर्षण का केंद्र है। इसके अलावा तालाब, नहरें भी है, जो बहुत सुनियोजित तरीके से बनाई गई है। रोम का कोलोसियम, रोम। रोम के इटली में बसा यह एक विशाल स्टेडियम है। ये रोम का मुख्य आकर्षण है। इसका निर्माण बहत्तर ईस्वी में शुरू हुआ था, जो अस्सी ईस्वी में पूरा हुआ था। ओवल शेप की ये विशाल आकृति कंक्रीट व रेत से बनाई गई थी। इतनी पुरानी ये वास्तुकला आज भी दुनिया के सात अजूबों में अपनी जगह बनाए हुए है। Seven wonders of the world in Hindi में इसके बारे में ऐसे जानिए। प्राकृतिक आपदा और भूकंप से इसे थोड़ा बहुत नुकसान हुआ, लेकिन आज भी इसकी विशालता वैसे ही है।
यहाँ पचास हजार से अस्सी हजार लोग बैठ सकते हैं। यहाँ जानवरों की लड़ाई, खेल कूद, सांस्कृतिक कार्यक्रम होते हैं। ये चौबीस हजार वर्ग मीटर के क्षेत्र में फैला हुआ है। इस जैसी आकृति को बनाने की कोशिश कई इंजीनियरों द्वारा की गई, लेकिन यह एक तरह की पहेली है जिसे आज तक कोई सुलझा पाया है। माचू पिच्चू, पेरू। दक्षिण अमेरिका के पेरू में स्थित माचू पिच्चू एक ऊंची चोटी पर स्थित शहर हुआ करता था। समुद्र तल से 2430 मीटर ऊपर। पंद्रहवीं शताब्दी में इसमें इनका सभ्यता रहती थी। पुरातत्वविदों का मानना है कि माचू पिच्चू का निर्माण राजा पचाकुती ने 1400 के आसपास करवाया था। यहाँ उनके शासक रहा करते थे। उस समय वहाँ इनका जाति रहती थी। धीरे धीरे ये सभ्यता नष्ट हो गई थी, लेकिन 1911 में अमेरिका के इतिहासकार हीरम बिंघम ने इसकी खोज की। उन्नीस सौ तिरासी में यूनेस्को यूनेस्को इसे विश्व की धरोहर घोषित किया। यहाँ इनका सभ्यता की कलाकृति को आज भी देखा जा सकता है। बहुत से वहाँ ऐसी चीजें अभी मौजूद है जो उनके द्वारा बनाई गई थी। माचू पिच्चू पर्यटकों का ध्यान अपनी ओर आकर्षित करता है। इसे देखने कई लोग जाते हैं। Seven wonders of the world in Hindi में माचू पिच्चू के बारे में अपने जाना।